नमस्कार दोस्तों, रिसेंटली आपने सुना होगा कि juhi chawla के द्वारा एक केस दर्ज किया गया है related to 5G network implementation. ये आप न्यूज देख सकते हो, juhi chawla files law suit against 5G networks over radiation concern. तो यहां पर हमें सबसे पहले समझने की जरूरत है कि एग्जैक्टली उनके द्वारा क्या बोला गया है कोर्ट के अंदर, किस चीज को लेकर यहां पर केस दर्ज किया गया है। प्लस यहां पर इस पूरे वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि एग्जैक्टली ये है क्या, क्यों आखिरकार कंसर्न बढ़ते जा रहा है 5G को लेकर, WHO के स्टडीज का क्या कहना है, इन सब के बारे में हम डिटेल से जानेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो इसके बारे में सारी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। एग्जैक्टली हुआ क्या है, मंडे को juhi chawla के द्वारा दिल्ली हाई कोर्ट के अंदर एक अर्जी डाली गई है, एक पिटीशन डाला गया है, जिसमें उन्होंने कंसर्न रेस किया है related to the implementation of 5G network. आपको पता होना चाहिए कि 5G network का जो ट्रायल वगैरह है वो स्टार्ट हो गया है देश के अंदर, और बताया जा रहा है कि इस साल के एंड तक यहां पर जो इंप्लीमेंटेशन है वो उसका लागू हो जाएगा। इसी चीज को देखकर अब आपको यह भी पता होना चाहिए कि juhi chawla, she is also an activist, environmentalist, तो उनके द्वारा यहां पर बोला गया है कि जो रेडिएशंस हैं, स्पेशली जो 5G के रेडिएशंस आ रहे हैं, उसकी वजह से जो सिटीजन्स हैं, लोग हैं, एनिमल्स हो गए, फ्लोरा फौना, पूरे एनवायरनमेंट के ऊपर हमें इंपैक्ट देखने को मिल रहा है। तो ये जो केस है तो इसको सुना जा रहा था जस्टिस सी हरीश शंकर के द्वारा। उन्होंने एक दूसरे बेंच को ये ट्रांसफर कर दिया है, जून सेकेंड को इसकी सुनवाई होगी। तो अभी तक जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था तो ऐसा कोई अपडेट तो नहीं आया, लेकिन चलिए जो भी है वो उसकी सुनवाई चलेगी। लेकिन क्वेश्चन ये है कि उन्होंने अपने लॉ सूट के अंदर क्या बोला है, पिटीशन में एग्जैक्टली क्या कहा है। तो देखिए, उनका ये कहना है कि जो भी रेडिएशन एमिट होता है 5G network की वजह से, डोंट वरी, मैं अभी आपको सब बताऊंगा इसके बारे में, रेडिएशंस वगैरह के बारे में। तो जो भी रेडिएशन निकलता है ये काफी ज्यादा हार्मफुल हो सकता है हमारे हेल्थ को लेकर, सेफ्टी को लेकर, लोगों के ऊपर। और सिर्फ लोग नहीं, एनवायरमेंट के अंदर जितनी भी चीजें हैं, फ्लोरा हो गया, फौना हो गया, एनिमल्स हो गए, बर्ड्स हो गए, प्लांट्स हो गए, इन सब के ऊपर इसका इंपैक्ट आ सकता है। तो बेसिकली उनका यह कहना है कि जो भी कंसर्न्ड डिपार्टमेंट हैं, जो अथॉरिटीज हैं, उनको यहां पर पहले सर्टिफाई करना चाहिए कि जो 5G का Technology है वो पूरी तरह से सेफ है ह्यूमंस के ऊपर। तो बेसिकली उनका बस ये कहना है कि हम ये चाहते हैं कि ये 5G का जो इंप्लीमेंटेशन है उसको लेकर जितने भी डाउट्स हैं पहले वो क्लियर हो जाएं, सरकार ये कह दे कि ये सब कुछ सेफ है, तब जाकर इसका इंप्लीमेंटेशन करें, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। उन्होंने ये भी कहा है कि she is not against the implementation of technological advancement, बस उनको थोड़ा सा डर है, डायलेमा है इस समय, जो लोगों के अंदर दुविधा है रेडिएशंस को लेकर, वो पूरी तरह से दूर हो जाए तो यहां पर कोई दिक्कत नहीं होगी। तो लेट्स सी कि ये, ये केस कहां तक पहुंचता है। लेकिन हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है जानना, सबसे पहले तो हमें यह समझना है कि 5G का इस समय क्या स्टेटस है, 5G एग्जैक्टली है क्या। सरल शब्दों में अगर हम देखें तो 5G बेसिकली एक रिवोल्यूशनाइज कर देगा हमारे मोबाइल ब्रॉडबैंड को। बेसिकली एक जनरेशनल गैप, एक जनरेशन लीप जो है आप कह सकते हो, वो आने वाला है आफ्टर 4G technology. 4G से आपको ऑलरेडी पता है काफी कुछ चेंजेस हुआ है, लेकिन 5G जो है वो हमारे इंटरनेट के स्पीड को, हर एक चीज को बहुत तेजी से बढ़ा सकता है। स्पेशली आपने रिसेंटली ये टर्म सुना होगा IoT, that is internet of things. Basically हमारे घर पर जितनी भी चीजें हैं, हमारी कार हो गई, कुछ भी हो गया, हम उसको इंटरनेट से कनेक्ट करके उसको ऑपरेट कर सकते हैं। तो ये जितनी भी चीजें हैं वो 5G जो है वो लाने वाला है। लेकिन अगर इसका प्रेजेंट में इंप्लीमेंटेशन देखें तो एयरटेल, रिलायंस जियो, वोडाफोन आइडिया, इन सबको यहां पर लिमिटेड स्पेक्ट्रम दिया जा चुका है ताकि वो देश भर के अंदर ट्रायल कर सकें। तो जो इसका ट्रायल है वो पूरे देश के अंदर इस समय चल रहा है और इस साल के एंड तक बताया जा रहा है कि ये इंप्लीमेंट हो जाएगा और अगले साल से 2022 से और तेजी से ये भारत के अंदर इंप्लीमेंट होगा। लेकिन क्वेश्चन यहां पर यह आता है कि what are the fears around the impact of 5G radiation, मतलब ये आखिरकार रेडिएशन की वजह से ह्यूमन हेल्थ के ऊपर क्यों फियर इतना ज्यादा हमें देखने को मिल रहा है। तो देखिए यहां पर क्लेम यह किया जा रहा है, जो लोग इसके अगेंस्ट हैं उनका यह कहना है कि जो 5G के वेव्स हैं वो और ज्यादा पावरफुल होते हैं, क्योंकि इससे जो रेडिएशन है वो बड़ी मात्रा में निकलता है। तो जो लोग हैं, हम जो सभी लोग हैं, जितना ज्यादा एक्सपोजर होगा रेडिएशन का वो हमारे हेल्थ के लिए खतरनाक हो सकता है। स्पेशली यहां पर यह भी बोला जा रहा है जो लोग इसके अगेंस्ट हैं कि जो 5G नेटवर्क है उसमें बहुत सारा टावर्स यूज किया जाता है। जैसे कि आप देख सकते हो नॉर्मली 4G वगैरह में आपने देखा होगा, या फिर जो सेलुलर, अ, अ, टावर्स होते हैं उसमें एक टावर लगा रहता है आपके एरिया में और वो पूरा ऑपरेट करता है आसपास, राइट। लेकिन जो 5G से रिलेटेड टावर्स हैं उसमें बहुत सारे टावर्स लगाने पड़ेंगे, आप इस तरह के छोटे-छोटे टावर्स लगाने पड़ेंगे क्योंकि ये ज्यादा इसकी रीच नहीं होती है, ये छोटे से एरिया को ही कवर करता है और अच्छी स्पीड देता है यहां पर। इसकी वजह से बहुत सारे इस तरह के टावर्स लगाने पड़ेंगे और जितना ज्यादा टावर लगाया जाएगा इसकी वजह से जो रेडिएशन इसमें से निकलते हैं वो और ज्यादा ह्यूमंस को इंपैक्ट कर सकता है। अब आप खुद सोच के देखो, एक और चीज इसके अंदर यह बताया जा रहा है कि जितना ज्यादा यहां पर टावर्स लगाया जाएगा उसकी वजह से जो, जो गैजेट्स हैं उसके इस्तेमाल भी तो बढ़ जाएंगे, तो और ज्यादा आपका मोबाइल फोन का यूज बढ़ेगा, एसी हो गया, हर एक चीज यहां पर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस से कनेक्ट होने लग जाएगी, तो रेडिएशन की संख्या और ज्यादा बढ़ जाएगी और ह्यूमंस और ज्यादा एक्सपोज हो जाएंगे जनरल रेडिएशन से। और यही सबसे ज्यादा कंसर्न्स दिखाया जाता है जो भी लोग इसके अगेंस्ट हैं। लेकिन यहां पर मैं आपको एक चीज बता दूं कि जो रेडिएशन है वो ज्यादातर जो सेल, सेलफोन टावर से निकलता है, हमारे मोबाइल फोन से, जितने भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस आप देखोगे ना उसमें से रेडिएशन निकलेगा। किसी में से रेडिएशन बहुत ज्यादा निकलता है, किसी में कम निकलता है। कई बार रेडिएशन बहुत हाई फ्रीक्वेंसी का होता है, कई बार लो फ्रीक्वेंसी का होता है। लेकिन जब हम सेलफोन टावर्स की बात करते हैं, जो मोबाइल फोन्स हो गए, आप ये अगर वीडियो मोबाइल फोन के माध्यम से देख रहे हो तो वो भी रेडिएशन निकाल रहा है, वाईफाई राउटर्स हो गया, ये जितने भी होते हैं ना ये नॉन आयोनाइजिंग रेडिएशन होता है। पहले आपको ये समझना है कि आयोनाइजिंग और नॉन आयोनाइजिंग क्या होते हैं। जैसे कि आपको पता है, ये आप देख पा रहे होगे यहां पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम कहते हैं। आपने सुना होगा एक्सरे के बारे में, गामा रेस के बारे में, अल्ट्रावायलेट के बारे में। तो अल्ट्रावायलेट, एक्सरे और गामा ये बेसिकली आयोनाइजिंग radiation के अंदर आता है। अब आयोनाइजिंग का मतलब ये हुआ कि जब ये हमारे बॉडी में एंटर करेगा, अगर एक्सरे, गामा रेज इस तरह की चीजें अगर हमारे बॉडी में एंटर करने लग जाएंगी तो इसकी वजह से हमारा डीएनए चेंज हो सकता है, हमारे शरीर के अंदर प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, ये फर्दर कॉम्प्लिकेट कर सकता है हमारे सिस्टम को। लेकिन जो नॉन आयोनाइजिंग होते हैं, बाकी ये जितने भी आप देखते हो ना, चाहे माइक्रोवेव हो गया, रेडियो वेव्स हो गया, यहां पर आप जितने भी देखोगे इसको कहा जाता है नॉन आयोनाइजिंग। मतलब ऐसा ये कोई बहुत ज्यादा हमारे शरीर पर इंपैक्ट नहीं करता है, हमारे सिस्टम को ऐसा कोई बहुत ज्यादा डैमेज नहीं करेगा, ऐसा बताया जाता है नॉन आयोनाइजिंग में। और नॉन आयोनाइजिंग आप समझो, ये जब हम बात करते हैं ना 5G की, ये जो, अ, माइक्रोवेव हो गया, अ, सैटेलाइट, अ, के माध्यम से जो हम कनेक्ट करते हैं, तो ये इन सब की फ्रीक्वेंसी आप देखोगे तो ये कम होती है फ्रीक्वेंसी। क्यों? क्योंकि इसका वेवलेंथ ज्यादा होता है। आप देखो यहां पर इसमें वेवलेंथ आपको ज्यादा देखने को मिलेगा। एक यहां से इसको अगर हम कनेक्ट करें तो वेवलेंथ यहां पर ज्यादा है, लेकिन आप यहां पर देखो एक्सरे और गामा रेज, यहां पर वेवलेंथ बहुत कम, छोटे छोटे वेवलेंथ हैं, तो इसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है, पेनिट्रेशन ज्यादा बढ़ जाता है। इसी की वजह से जो आयोनाइजिंग है वो खतरनाक होते हैं और नॉन आयोनाइजिंग ऐसा कोई खतरनाक नहीं बताया जाता है। लेकिन डब्ल्यू एच ओ का अगर आप देखोगे, डब्ल्यू एच ओ के अंदर ये आपका बॉडी है जिसका नाम है international agency for research on cancer, इनके द्वारा बोला गया है कि जो रेडियो फ्रीक्वेंसी फील्ड्स होती हैं जो उसके रेंज में आते हैं, they are possibly carcinogenic. Carcinogenic का मतलब क्या होता है कि ह्यूमंस के अंदर जो कैंसर क्रिएट कर सकता है। तो ये जो रेडियो फ्रीक्वेंसी फील्ड्स होती हैं वो हो सकता है कि शायद कार्सिनोजेनिक हो, लेकिन उनका यह भी कहना है कि अभी हमें इसके ऊपर और ज्यादा रिसर्च करने की आवश्यकता है, तभी जाकर हम एग्जैक्ट जो फाइंडिंग्स हैं तभी इसको हम क्लियर तौर पर कह पाएंगे। स्पेशली क्या ये ब्रेन कैंसर वगैरह जैसी चीजों को क्रिएट करता है, तो इसके बारे में हमें स्टडी करने की और ज्यादा आवश्यकता है। लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं है, there is no doubt that radiation at very high level, ये जो हम कहते हैं ना ये हाई लेवल पर जो रेडिएशन है, ये वाले गामा रेज, एक्स रेज, ये डेफिनेट सी बात है कि ये कैंसर क्रिएट करते हैं। मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूं, जैसे सीटी स्कैन हो गया, एक्सरे हो गया, यहां पर डॉक्टर्स बहुत ज्यादा सलाह नहीं देते कि आप बार बार छोटी छोटी चीजों के लिए सीटी स्कैन कराने जाओ, क्योंकि इसमें से हाई लेवल आयोनाइजिंग रेडिएशन निकलता है जो कि कैंसर क्रिएट कर सकता है। अगर हम बहुत ज्यादा सीटी स्कैन कराने लग जाएंगे, रिसेंटली आपने देखा होगा काफी लोग कोविड टेस्ट के लिए यहां पर सीटी स्कैन कराने लग गए थे, फिर यहां पर वार्निंग दिया गया कि आप बड़ी मात्रा में सीटी स्कैन बार बार मत कराओ, ये आपके शरीर के लिए अच्छा नहीं होगा। लेकिन ये तो हमने बात किया जो, जो आपके हाई लेवल के रेडिएशन एक्सपोज किए जाते हैं, ये वाला जो आपका गामा रेज एक्सरे हो गया। यहां पर प्रॉब्लम अब क्या हो रहा है, आजकल जो कंसर्न बढ़ते जा रहा है वो ये है कि जो स्मार्टफोन्स हैं हमारे, वाईफाई रेडी डिवाइसेस हैं, चाहे लैपटॉप हो, मोबाइल फोन, जो भी आपके इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हैं, उसमें लो लेवल का रेडियो फ्रीक्वेंसी रेडिएशन निकलता है, उसमें से भी रेडिएशन निकलता है।
वो भी आजकल हमारे बॉडी को डैमेज करने लग गया है, ऐसा कई लोगों का कहना है बिकॉज ऑफ कांस्टेंट एक्सपोजर। अब देखो क्या होता है, सपोज एक पत्थर है, पत्थर पर आप एक बहुत जोर से वार करोगे तो वो टूट जाएगा, हो सकता है, लेकिन एक छोटा पत्थर, एक, एक पत्थर है, दूसरा पत्थर है, जहां पर आप थोड़ा वॉर कर रहे हो, मतलब धीरे धीरे प्रेशर बना रहे हो, हर रोज यहां पर थोड़ा थोड़ा आप मार के चले जाते हो, तो एक समय आएगा जब वो टूट जाएगा। तो कुछ वैसा ही सिचुएशन आप यहां पर कई सारे लोगों के द्वारा बताया जाता है कि जो हाई लेवल वाले आयोनाइजिंग radiation एमिट करते हैं उससे तो कैंसर होता ही है, लेकिन यहां पर क्योंकि ये वाले जो डिवाइसेज हैं, छोटे छोटे डिवाइसेज हैं, ये लगातार हम इसके एक्सपोजर में आ रहे हैं, क्योंकि हम डे टू डे लाइफ में बहुत ज्यादा यूज करने लग गए हैं, इसकी वजह से भी हमारे ये बॉडीज को डैमेज कर सकता है, ऐसा कुछ लोगों का कहना है। इनफैक्ट यहां पर मैं आपको एक स्टडी के बारे में बताना चाहता हूं जो कि डब्ल्यू एच ओ के द्वारा 2010 में कंडक्ट किया गया था। अ, इसको लेकर इनके जो डॉक्टर हैं, जो आई ए आर सी मैंने बॉडी बताया ना, इनके जो डॉक्टर हैं डॉक्टर क्रिस्टोफर, उनके द्वारा बोला गया कि जो भी हमने स्टडी किया था 2010 वाले में, उसमें हमें ऐसा कुछ भी स्टैब्लिश नहीं होता है जिससे ब्रेन कैंसर जैसे प्रॉब्लम्स हों। लेकिन उनके द्वारा एक और बयान दिया गया, आप ध्यान से सुनिएगा। उनके द्वारा यह कहा गया है कि अब तो चीजें बहुत चेंज हो गई हैं, पिछले 10 वर्षों में, 15 वर्षों में जिस तरह से टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हुआ है, जिस तरह के नए डिवाइसेस सामने आए हैं, इसको लेकर अभी हमें यहां पर और ज्यादा स्टडी करने की आवश्यकता है। क्योंकि डे टू डे लाइफ में पहले 10-15 साल पहले आप जस्ट इमेजिन करो, हम सोच भी नहीं सकते थे कि मोबाइल फोन इतना ज्यादा हिस्सा बन जाएगा, इसके बिना हम कुछ कर ही नहीं सकते आज के डेट में, ऐसा होने लगा है। तो इसकी वजह से आज का जो यूजेज है वो बहुत ज्यादा बढ़ गया है पहले के मुकाबले, इसकी वजह से हमें और ज्यादा स्टडी करना है। और इसी को लेकर आप देखोगे तो 2017 में 39 कंट्रीज से 190 साइंटिस्ट के द्वारा लेटर लिखा गया था, बोला गया था डब्ल्यू एच ओ को, यूनाइटेड नेशंस को कि यहां पर आपको स्ट्रिक्टर गाइडलाइंस जारी करनी चाहिए, क्योंकि पहले डब्ल्यू एच ओ ने बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस जारी नहीं की थी। जस्ट उन्होंने कहा था कि मोबाइल फोन को थोड़ा सा शरीर से थोड़ा दूर रखना चाहिए, लेकिन ऐसा बहुत कोई वार्निंग नहीं दिया था। लेकिन इन साइंटिस्ट के द्वारा बोला गया कि डब्ल्यू एच ओ को यहां पर इंश्योर करना चाहिए कि कोई हेल्थ प्रॉब्लम ना हो और, और भी ज्यादा सतर्कता बरतनी चाहिए इन सारी चीजों को लेकर। और इन्होंने आरोप भी लगाया डब्ल्यू एच ओ के ऊपर कि यहां पर उनके द्वारा ऐसा कोई बहुत ज्यादा स्टडी नहीं किया गया है और उसके बावजूद भी 5G का जो ट्रायल है, 5G जो है वो चालू हो चुका है। तो उन्होंने अपील किया कि जो 5G का जो भी रोल आउट है, ट्रायल है, इसको अभी के लिए रोक देना चाहिए और जब साइंटिफिकली प्रूव हो जाए कि ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इससे, तभी इसको अलाउ करना चाहिए। ऐसा कई सारे साइंटिस्ट के द्वारा कहा गया था। उनके द्वारा यह भी कहा गया कि यूएस के अंदर यह स्टडी किया गया था बाय नेशनल टॉक्सिकोलॉजी प्रोग्राम। इसके तहत यह बताया गया कि लगातार ये जो फोन से रेडियो फ्रीक्वेंसी radiation निकलता है हमारे मोबाइल फोन से, उसको जब एक्सपोज किया गया रैट्स के ऊपर, चूहों के ऊपर, तो उसके अंदर कैंसर ग्रोथ तेजी से देखने को मिल रहा था। धीरे-धीरे उसके अंदर कैंसर ग्रोथ देखने को मिल रहा था। इसकी वजह से इन्होंने अपील किया डब्ल्यू एच ओ से कि इसको अभी के लिए रोका जाए। और इन सारी चीजों को देखते हुए मैं आपको यह भी बता दूं कि डब्ल्यू एच ओ ने एक और स्टडी के लिए हाँ भर दिया है और स्टडी वो कंडक्ट जारी है इस समय, अ हेल्थ रिस्क असेसमेंट, ये पूरा आप देख सकते हो यहां पर, जिसमें 5G को लेकर भी चीजें एड्रेस की जाएंगी, लेकिन ये वाला स्टडी आपका 2022 तक पब्लिश किया जाएगा ऐसा बताया जा रहा है। तो ये तो हमने डब्ल्यू एच ओ के बारे में बात कर ली। क्वेश्चन एक और ये आता है कि जो टावर्स हैं, जो मोबाइल टावर्स हमारे आसपास लोकेलिटी में होते हैं, उसका क्या हमारे एनवायरनमेंट के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट आएगा कि नहीं आएगा। देखो इसको लेकर भी बहुत ज्यादा डिबेट है, लेट मी टेल यू। जैसे कि भारत के अंदर कुछ स्टडीज की गई थी जिसमें यह बताया गया कि मोबाइल फोन टावर्स की वजह से जो मधुमक्खी होती है ना, बी, उनकी जो कॉलोनीज वगैरह होती हैं, जो मधुमक्खी होती हैं, उन वो कोलैप्स हो गई थी, वो पूरा कोलैप्स हो गया था। 2017 में स्टडी किया गया था और ये जर्नल है आपका एंटोमोलॉजी एंड जियोलॉजी स्टडीज, उसके अंदर पब्लिश किया गया और बताया गया कि जो बी कॉलोनीज होती हैं, मधुमक्खी के छत्ते होते हैं, वो आपका पूरा कोलैप्स हो गए थे बिकॉज कांस्टेंट वहां पर मोबाइल फोन टावर्स की वजह से वो अफेक्ट हो रहे थे। लेकिन इसके अगेंस्ट एक और स्टडी आया 2019 में, उन्होंने ये बताया कि अभी हमें इसके बारे में और स्टडी करना पड़ेगा और पहले के जो स्टडीज हैं वो अनसाइंटिफिक मेथड के माध्यम से किया गया है, अनरियलिस्टिक मेथड अपनाए गए हैं। तो यहां पर आपको दोनों चीजें देखने को मिल रही है। मैं बेसिकली आपको हर पक्ष को बताने की कोशिश कर रहा हूं अभी तक बेसिकली हुआ क्या है, तो इसको लेकर भी चीजें डिवाइडेड हैं। लेकिन लास्ट में यहां पर एक और क्वेश्चन आता है 5G को लेकर क्या है। स्पेसिफिकली अगर हम 5G की बात करें तो लेट मी टेल यू, इसको लेकर तो और ज्यादा दुविधा है। प्रॉब्लम यह है कि 5G अभी जस्ट कोई बहुत बहुत ज्यादा पुराना नहीं है, it is just around 2 years old, और बहुत कुछ ही ऐसे देश हैं जहां पर 5G को अच्छे से इंप्लीमेंट करने की कोशिश की गई है। तो इसी के लिए अभी अभी हमें हमारे पास क्लियर पिक्चर नहीं है एग्जैक्टली कि 5G का ह्यूमन के ऊपर क्या इंपैक्ट आएगा। स्पेशली जो डब्ल्यू एच ओ है उन्होंने अपने स्टडीज के अंदर जो उनके द्वारा बयान आया है उन्होंने यही कहा है, so far only a few studies have been carried out regarding 5G, और इसीलिए हमें इसको लेकर थोड़ा और वेट करना चाहिए। डब्ल्यू एच ओ तो बेसिकली ये कहता है कि हमें मेन कंसर्न क्या होता है, देखो जब भी रेडिएशन होता है ना, जैसे हम सपोज मोबाइल फोन यूज कर रहे हैं तो मोबाइल फोन यूज करने से हमारे बॉडी क्या, क्या वो हीट होगी कि नहीं होगी। अगर वो ज्यादा हीट होगी तब तो कंसर्न बढ़ जाएगा, अगर हीट नेग्लिजिबल है मतलब कि लिमिटेड अमाउंट में है तब ऐसा सच कंसर्न नहीं होगा। तो डब्ल्यू एच ओ का अभी के लिए तो ये कहना है कि जो करंट की टेक्नोलॉजीज हैं, जो हमारे पास इस समय मोबाइल फोन्स वगैरह हैं, करंट की टेक्नोलॉजीज हैं, ये हमारे बॉडी के ऊपर बहुत कोई टेम्परेचर राइज नहीं करते हैं, जो इंटरनेशनल आपके स्टैंडर्ड्स हैं उसी के एक्सपोजर के अंदर रहता है। तो अभी के लिए कोई बहुत ज्यादा कंसर्न इसको लेकर नहीं होना चाहिए, डब्ल्यू एच ओ का ऐसा कहना है। बट लेट मी टेल यू, ये 5G नेटवर्क के इंप्लीमेंटेशन को लेकर कई जगह विश्व में यहां पर आवाजें उठ रही हैं, चीजें देखने को मिल रही हैं। मैं, मैं किसी के तरफ नहीं हूं यहां पर, बट स्टिल यहां पर क्या होता है, मेरा भी ऐसा मानना है कि ऐसा कोई इंपैक्ट नहीं होना चाहिए, लेकिन स्टिल मैं हमेशा से कोई भी चीज हो मैं उसमें 100% जोड़ने के बजाय हमेशा कुछ गुंजाइश रखता हूं 0.1% कि कल के डेट में कोई नया नया रिसर्च आया, कुछ भी हुआ तो हमें एडजस्ट करना चाहिए उसके हिसाब से। अब देखना होगा कि juhi chawla के द्वारा ये जो पिटीशन फाइल किया गया है दिल्ली हाई कोर्ट के अंदर, क्या कोर्ट कोई एक्शन लेता है, क्या ये जो 5G के ट्रायल हैं क्या वो रुकेंगे, क्योंकि भारत को लेकर भी थोड़ी सी दुविधा है। अब देखिए पूरा विश्व जो है वो पहले ही 4G हो गया, पहले जितने की जनरेशन आए थे उसमें आगे बढ़ चुका है, भारत काफी लेट हो गया था। क्या भारत को इसको डिले करना चाहिए, नहीं करना चाहिए? आपका क्या सोचना है आप भी हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। जाने से पहले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए लेकर आया हूं। 5G में बताया जाता है it will offer latency of 1 millisecond, मतलब इसकी जो लेटेंसी होगी ना 5G के अंदर वो बहुत कम होगी, it is just 1 millisecond और इवन लोअर देन दैट। क्या आप मुझे बता सकते हो कि लेटेंसी का मतलब क्या होता है? चार ऑप्शन है यहां पर, इसका जो राइट आंसर है दोस्तों आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो आपको मिलेगा ही, अगर आप वहां पर नहीं हो इंस्टा पे कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी आप इसका राइट आंसर ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आप इसको पीडीएफ चाहिए, सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम बाकी चैनल्स पर आ सकते हैं। और अगर आपको इकोनॉमी पढ़ना है, कोई भी कोर्स परचेज करना है तो हमारे study iq ऐप को डाउनलोड करिए। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.